नमस्कार दोस्तों, sarkaribharti में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा visheshan. ठीक है, आज हम visheshan को पूरा विस्तार से समझेंगे, इसके एग्जाम्पल सहित और इसके टाइप्स प्रकार जितने भी होते हैं उन सबको देखेंगे। आपको इस वीडियो को देखने के बाद visheshan से संबंधित कोई भी प्रश्न नहीं रह जाएगा। ठीक है, तो visheshan की परिभाषा सबसे पहले देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे अपना हाईलाइटर हम ले लेते हैं जिससे आपको हाईलाइट करते रहें। ठीक है, तो शुरू करते हैं कि संज्ञा अथवा सर्वनाम। मैंने आपको पढ़ा दिया है संज्ञा संज्ञा सर्वनाम क्या होता है। ठीक है, हर एक वीडियो में मैं बार बार नहीं बताऊंगा कि संज्ञा क्या होता है और सर्वनाम क्या होता है। आपको मैंने बता दिया है कि संज्ञा क्या होता है और सर्वनाम क्या होता है। चलिए एक बार सिंपल सा ये हिंट दे देते हैं। ठीक है, अब जो है, अब जब मैं संज्ञा सर्वनाम में कुछ बोलूँ तो आप लोग समझ जाइए। संज्ञा आपको बताया था कि कोई नाम होगा, कोई प्राणी होगा, कोई जीव होगा, कोई भाव होगा, मतलब इमोशन टाइप का। और सर्वनाम रिप्लेस कर दिया जाएगा, संज्ञा की जगह रिप्लेस कर दिया जाएगा सर्वनाम को। ठीक है, परिवर्तित कर दिया जाएगा, तो वो हमारा सर्वनाम होता है। ठीक है, सिंपल सा ये एक जो है छोटा सा समझ लो संज्ञा अथवा सर्वनाम। तो संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता, जैसे गुण, ठीक है, ये गुण, दोष, संख्या, परिणाम आदि, ठीक है, बताने वाले शब्द visheshan कहलाते हैं। ठीक है, इन छोटे से शब्दों को मैंने तोड़ तोड़ के इतना, मतलब एक तरह से कह सकते हैं धीरे धीरे मैं आपको बता रहा हूँ कि कम से कम आपके दिमाग में जो है फिट हो जाए, समझ में आ जाए कि क्या होता है visheshan. मैं दोबारा बताऊंगा, जो संज्ञा है और सर्वनाम है, ठीक है, संज्ञा सर्वनाम शब्दों की जो विशेषता बताता है उसको क्या कहते हैं, visheshan. विशेषता में क्या, गुण, दोष, संख्या, परिणाम आदि। ठीक है, ये शब्द जो है हमारे visheshan है, विशेष visheshan कहलाते हैं। जैसे बड़ा, काला, ये क्या कह रहा है, ये एक विशेषता बता रहा है कि वो बड़ा है, है ना, उसकी एक विशेषता है, काला है, विशेषता है, ठीक है, लंबा है, ठीक है, दयालु है, दयालु क्या है, एक भाव बता रहा है ना, गुण है उसके अंदर, ठीक है, भारी, सुंदर, कायर, टेढ़ा मेढ़ा, एक दो, ये सब क्या है, एक दो जो है हमारा यहाँ पे लिखा है संख्या। ठीक है, टेढ़ा मेढ़ा मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि दोष टाइप का, टेढ़ा मेढ़ा टाइप का है, है ना। तो ये सारे के सारे जो हो गए ये हमारे visheshan हो गए। फिर से आपको मैं समझाऊंगा, जो संज्ञा है सर्वनाम है, शब्दों की जो विशेषता बताता है, जैसे गुण, दोष, संख्या, परिणाम आदि, ठीक है, वो हमारे क्या क्या कहलाते हैं, वो शब्द visheshan कहलाते हैं। अब आपको डाउट नहीं होना चाहिए, दो दो तीन तीन बार आपको रिपीट करके रिवीजन करा दिया है। ठीक है, तो visheshan आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं।
visheshan ke prakar, तो हमारे चार प्रकार के visheshan होते हैं। पहला gunvachak visheshan, दूसरा sankhyavachak visheshan, तीसरा parimanvachak visheshan और चौथा sarvanamik visheshan. ठीक है, तो इन्हीं को हमें पढ़ना है visheshan ke prakar. ठीक है, चलिए एक एक करके इन सबको देखेंगे। gunvachak visheshan होते हैं। ठीक है, तो जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम के गुण, रूप, रंग आदि का बोध होता है उसे gunvachak visheshan कहते हैं। ठीक है, याद कर लीजिए ये तीन, जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम के गुण, रूप और रंग आदि का बोध होता है उसको हम क्या कहते हैं? <clears throat> gunvachak visheshan. जैसे बगीचे में सुंदर फूल है, सुंदर क्या है? रूप है कोई, है ना। धर्मपुर स्वच्छ नगर है, ठीक है, ये क्या है? इनका गुण है, है ना। स्वर्ग वाहिनी गंदी नदी है, ये क्या है? दोष टाइप का, है ना, कह सकते हैं कि अच्छा नहीं है। ठीक है, स्वस्थ बच्चे खेल रहे हैं, तो स्वस्थ बच्चे खेल रहे हैं, ये क्या है? इनका गुणी है, है ना। तो ये सारे के सारे जो होते हैं हमारे gunvachak visheshan कहलाते हैं। ठीक है, तो इन सब में इसको मैंने बोल्ड कर रखा है इन सबको, तो इसका जो है मीनिंग जो शब्द निकल के आता है इसमें आपको तीनों मिल जाएंगे, गुण, रूप और रंग। ठीक है, इन सब में गुण रूप का जो है जो है विशेषता बताई जा रही है। वही वही चीज़ जो है यहाँ पे लिखी हुई है कि उपयुक्त वाक्यों वाक्यों में सुंदर, स्वच्छ, गंदी और स्वस्थ शब्द gunvachak visheshan है। गुण का अर्थ है अच्छाई ही नहीं किंतु कोई भी विशेषता हो। ठीक है, तो यही चीज़ मैंने आपको बता दिया ऊपर, तो समझ में आ गया होगा आपको gunvachak visheshan. चलिए दूसरे वाले पे चलते हैं। अभी देखिए जो gunvachak visheshan है ना, इसके अंतर्गत क्या-क्या आते हैं ये भी थोड़ा सा देख लीजिए। ठीक है, जिसे समय संबंधित हो, ठीक है, समय संबंधित, तो समय संबंधित में नया, पुराना, ताजा, वर्तमान, भूत, भविष्य, अगला, पिछला आदि, ये सा, सारे जो है हमारे क्या है, गुणवाचक के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, पहला तो हो गया समय संबंधी, दूसरा हो गया स्थान। स्थान में क्या आता है? लंबा, चौड़ा, ऊंचा, नीचा, सीधा, बाहरी और भीतरी। ठीक है, ये हमारे क्या हो गए, स्थान संबंधित हो गए। ठीक है, फिर उसके बाद आता है आकार संबंधित। आकार में गोल, चौकोर, सुडौल, पोला, सुंदर आदि। ठीक है, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? हमारे गुणवाचक। ठीक है, इसके अंतर्गत।
और चौथा है दशा संबंधित। दशा संबंधित में आता है दुबला, पतला, मोटा, भारी, ठीक है, गाढ़ा, गीला, गरीब, पालतू और आदि, ठीक है, ये सारे जो हैं दशा संबंधित हैं। फिर उसके आता है वर्ण संबंधित। वर्ण में हमारा आ गया लाल, पीला, नीला, हरा, काला, बैगनी, सुनहरी आदि, ये सारे हमारे वर्ण संबंधित हैं। फिर उसके बाद आते हैं गुण संबंधी। गुण संबंधित में जो आता है हमारा भला, बुरा, उचित, अनुचित, पाप, झूठ आदि, ठीक है। तो ये हमारे जितने हैं गुण संबंधित। संज्ञा संबंधित भी देख लो, ठीक है, यही मुख्य रूप से हैं, सारी चीज़ें आपको जानना है, ये हमारे सारे सारे गुणवाचक हैं, ठीक है। जैसे संज्ञा संबंधित है मुंबईया, बनारसी, लखनवी, ठीक है, ये सारे के सारे जो है हमारे गुणवाचक हैं, ठीक है। तो इसके कुछ जो है प्रकार थे जो गुणवाचक के अंतर्गत आते हैं, सारे के सारे चीज़ें जो है मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, दूसरा वाला हमारा था sankhyavachak visheshan. अब sankhyavachak visheshan में क्या होता है कि जिस विशेषण से संख्या, सॉरी, जिस विशेषण से संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? संख्यावाचक। समझ गए संख्या क्या होता है? संख्या का जहाँ पे बोध हो वो हमारा संख्यावाचक होगा। जैसे कक्षा में चालीस विद्यार्थी हैं, चालीस क्या है हमारे संख्यावाचक है। दोनों भाइयों में बड़ा प्रेम है, तो यहाँ दोनों भाइयों में भी तो संख्या की बात हो रही है, दो भाई हैं, उनकी दूसरी लड़की, यहाँ पे भी संख्या, दूसरी लड़की की शादी है। देश का हर एक बालक, यहाँ पे भी संख्या की बात हो रही है, वीर है। तो उपयुक्त वाक्यों में चालीस, दोनों, दूसरी और हर एक शब्द जो है हमारा संख्या विशेषण है, तो इसको कहते हैं sankhyavachak visheshan. तो ये बहुत ही आसान सा था, आपको समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत हो तो आप जो है मुझे वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं कि हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आप लोगों को फ्री में quiz, test series, current affair ये सारी चीज़ें चलाई जा रही हैं, आपको बिल्कुल मुफ्त में ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस करने को मिल जाएंगे, ठीक है। आपके आने वाले एग्ज़ाम में जो है काफ़ी बेनिफिट होगा। और यहाँ पे पूरे पूरा जो है hindi vyakaran की सीरीज चल रही है, तो आप जो है अगर hindi vyakaran अच्छे से पढ़ना चाहते हैं और उसके बाद जो है ट्रिक के बारे में भी बात की जाएगी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड है हमारा संख्या विशेषण की, विशेषण के भी दो भेद होते हैं, ठीक है। अभी देखो अभी गुणवाचक के देखें, ठीक है। अब संख्यावाचक में दो भेद हैं, पहला है निश्चित संख्यावाचक, ठीक है, दूसरा है हमारा अनिश्चित संख्यावाचक। तो निश्चित संख्यावाचक में क्या आता है, जैसे एक, पाँच, सात, बारह और तीसरा, ये क्या है, निश्चित है, है ना, जिसमें एक तरह से संख्या डिसाइड है कि ये निश्चित है कि इतने लोग हैं। अनिश्चित संख्यावाचक में क्या होते हैं, जैसे कई, कई में समझ में यार कितने होते हैं, अनेक, सब, बहुत, ये हमारे के सारे के सारे जो है हमारा अनिश्चित संख्यावाचक होता है, ठीक है। तो संख्यावाचक की, संख्यावाचक विशेषण में दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक, ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट, अब देखिए निश्चित संख्यावाचक के छह भेद हैं, ठीक है। आप लोग इन सबको जान लो अच्छे से, भले से मुझे पता है कि मैक्सिमम लोगों को भूल जाते हैं सारी चीज़ें, अगर आप नोट किए रहेंगे ना, एक बार देख लेंगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। तो एक इन सब को जानना बहुत ज़रूरी है। तो अगर निश्चित वाचक संख्या जो है हमारे इसमें छः भेद होते हैं, तो छः भेद में होते हैं जैसे पूर्णांक बोधक विशेषण, दूसरा अपूर्णांक बोधक विशेषण, तीसरा क्रमवाचक विशेषण, चौथा आवृत्तिवाचक विशेषण, पांचवा समूहवाचक विशेषण और छठवां प्रत्येक बोधन विशेषण, ठीक है। तो ये हमारे निश्चित वाचक वाचक जो है संख्या के जो है भेद हैं। अब इन सबको थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी हम देख लेंगे। अब इसे पूर्णांक बोधक जो है हमारा विशेषण क्या है, इसमें देखिए एक, दस, सौ, हजार, लाख आदि का बोध होता है, उसमें जो है हमारा पूर्णांक बोधक विशेषण कहलाते हैं। जैसे एक लड़का स्कूल जा रहा है, ठीक है, इसमें भी एक का बात और एक की बात हो रही है ना, संख्या की बात हो रही है लगभग कह सकते हैं। पच्चीस रुपये दीजिए, ठीक है, ये कौन सा है, अगर पूछ दिया जाए एग्जाम में आपको क्या लगता है, जो चीज़ें मैं आपको पढ़ाता हूँ ना सारे के सारे इंपॉर्टेंट्स होते हैं, ग्रामर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछ दे कि कोई सा यही एग्जांपल दिया दे दे परीक्षा में कि पच्चीस रुपये दीजिए, कौन सा पूर्णांक, अरे कौन सा विशेषण है, ठीक है, तो आपको पता रहेगा पूर्णांक बोधक विशेषण, तो आप लगा सकते हैं उस पर टिक, है ना। अब अब नहीं पढ़े रहेंगे इसको तो आपको लगेगा कि ये कौन सा आ गया विशेषण, हम तो पढ़े नहीं हैं सारी चीज़ें, तो इसीलिए आपको जानना सब कुछ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, पूर्णांक बोधक। जैसे कल मेरे यहाँ दो मित्र आए, यहाँ पे भी हम दो की बात हो रही है, जैसे एक, दस, सौ, हज़ार, लाख की जहाँ बात हो वहाँ हमारा पूर्णांक बोधक होता है। जैसे चार आम लाओ, चार आम लाओ मतलब पूर्णांक बोधक विशेषण, है ना। तो ये सारे के सारे जो है हमारे पूर्णांक बोधक विशेषण हैं। नेक्स्ट है हम अपूर्णांक बोधक विशेषण, इसमें है पौना, सवा, डेढ़, ढाई, है ना। जैसे पहले बचपन में अद्धा, पौना, सवैया, डेढ़ा, अढ़ैया बहुत लोग पढ़े हैं, बहुत लोग नहीं जानते होंगे, नहीं पढ़े होंगे, ठीक है। तो कुछ उस टाइप का है। जैसे मेरे जेब में ढाई रुपए हैं, पहले तो ऐसे ही होता था, अब तो अठन्नी भी गायब हो गई है, चलती नहीं है।
अब तो जैसे एग्जाम में जैसे पूछ दिया मेरी जेब में ढाई रुपए हैं, तो कौन सा जो है विशेषण है, तो अपूर्णांक बोधक विशेषण है ये, ठीक है। पापा ने मुझे सवा सौ रुपये दिए, ठीक है। दूधिया ने मुझे डेढ़ ग्राम दूध कम दिया। तो ये सारे के सारे जो है हमारे अपूर्णांक बोधक विशेषण है। नेक्स्ट है हमारा क्रमवाचक विशेषण। अब क्रमवाचक विशेषण जो है हमारा, इसमें दूसरा, चौथा, ग्यारहवां, पचासवां आदि का जहाँ पे बोध होता है वो हमारा क्रमवाचक है। जैसे पहला लड़का यहाँ आया, दूसरा लड़का वहाँ गया, राम कक्षा में प्रथम रहा, ठीक है, श्याम द्वितीय श्रेणी में पास हुआ, ये सारे के सारे हमारे क्रमवाचक विशेषण हैं, ठीक है। नेक्स्ट आवृत्तिवाचक विशेषण, सिंपल सिंपल सा है और आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आवृत्तिवाचक विशेषण में क्या हो गया, दो गुना, तीगुना, दस गुना, इस टाइप का जो है वाक्य आता है वो हमारा आवृत्तिवाचक विशेषण होते हैं। जैसे मोहन तुमसे चौगुना काम करता है, गोपाल तुमसे दोगुना मोटा है, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है हमारे आवृत्तिवाचक विशेषण है। नेक्स्ट हमारा है समूहवाचक विशेषण। इसमें समूहवाचक में क्या होता है, तीनों, पांचों, आठों, है ना, ग्रुप टाइप का बना रहता है, ठीक है। तो इसको समूहवाचक कहते हैं। जैसे तुम तीनों को जाना पड़ेगा, यहाँ से चा, चारों चले जाओ, ठीक है। ये सारे के सारे समूहवाचक विशेषण कहलाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, प्रत्येक बोधन विशेषण, ये हो गया नेक्स्ट हमारा, जिसमें प्रति, प्रत्येक, हर एक, एक एक करके जो है जहाँ पे आदि का बोध होता है वो हमारा प्रत्येक बोधक विशेषण कहलाता है, ठीक है। जैसे प्रत्येक को प्रसाद मिला, एक एक व्यक्ति जो है, पानी यहाँ होना चाहिए, वहाँ पे उल्टा लिख दिया गया, पानी में डूब गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पानी इस तरह से होना चाहिए, ठीक है, पानी, ठीक है। तो एक एक व्यक्ति पानी में डूब गया, ठीक है। ये सारे के सारे जो है हमारे क्या हो गए, प्रत्येक बोधक विशेषण। नेक्स्ट हमारा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण जो है हमारा, यानी पहला वाला टाइप खत्म हो गया, अब अनिश्चित वाली संख्यावाचक विशेषण की बात हो रही है। तो निश्चित संख्या के अंतर्गत आने वाले पूर्णांक बोधक विशेषण के पहले लगभग या करीब, बाद में एक या ओ प्रत्यय लगाने से अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाता है। समझ गया, एग्जाम्पल के तौर पे समझिए। लगभग पचास लोग आएंगे। यहाँ पे क्या बोल, बोला है कि पहले जो लगभग हो या करीब हो या बाद में हो, ठीक है, तो एक या ओ प्रत्यय लगाने लगाने से अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए लगभग हो गया ना, लगभग पचास लोग आएंगे, करीब बीस रुपए चाहिए, सैकड़ों लोग मारे गए, ठीक है, ये सारे के सारे जो है हमारे अनिश्चित वाचक विशेषण है, ठीक है। अब देख लीजिए, अगर ये नहीं थोड़ा समझ में आ रहा है तो आपको मैंने बताया था अनिश्चित वाचक क्या है, जिसमें पता नहीं चलता है ना। लगभग पचास लोग लोग जो है आएंगे, तो ये लगभग बता रहा है, फिक्स नहीं बता रहा है। तो यहाँ पे जो है हमारा क्या हो गया, अनिश्चित वाचक विशेषण हो गया। करीब बीस रुपए चाहिए, तो यहाँ पे फिक्स नहीं है, बीस भी चाह सकते हैं, अट्ठारह भी ले सकते हैं, ठीक है। सैकड़ों लोग मारे गए, कंफर्म नहीं है कितने हैं, लेकिन हाँ ठीक है, अनुभव के साथ एक बता सकते हैं कि सैकड़ों। तो यहाँ पे वही चीज़ बता रहा है कि जो निश्चित संख्यावाचक के अंतर्गत आने वाले पूर्णांक बोधक विशेषण के पहले जो लगभग हो या करीब हो या बाद में हो या एक या ओ प्रत्यय लगाने से अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाता है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा अनिश्चित वाचक विशेषण। नेक्स्ट, अब देखिए तीसरा तीसरा टाइप हमारा है परिणामवाचक विशेषण, ठीक है। परिणामवाचक, अब वो उसमें खत्म हो गया, संख्यावाचक विशेषण और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण खत्म। अब तीसरा जो हमारा टाइप है परिणामवाचक विशेषण, ठीक है। तो सर्वनाम का तीसरा जो है टाइप परिणामवाचक विशेषण ये है, जिस विशेषण से किसी वस्तु की नाप तोल का बोध होता है उसे जो है परिमाण बोधक विशेषण कहते हैं। समझ गए? जैसे मुझे दो मीटर कपड़ा दो, यहाँ पे नाप तोल का बोध हो रहा है, उसे एक किलो चीनी चाहिए, यहाँ पे भी नाप तोल का बोध हो रहा है। बीमार को थोड़ा पानी देना चाहिए, यहाँ पे भी नाप तोल का जो है बोध हो रहा है। यहाँ पे जो चीज़ें बातचीत की जाए नाप तोल की, वो हमारा क्या है, परिणामवाचक विशेषण, सिंपल शब्दों में। तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा ये परिणामवाचक विशेषण। चलिए चौथा हमारा है टाइप sarvanamik visheshan. तो sarvanamik visheshan जो होता है, जब कोई सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द से पहले आए तथा वह विशेषण शब्द की तरह संज्ञा की विशेषता बताए, उसे sarvanamik visheshan कहते हैं। तो sarvanamik visheshan को एक बार फिर से मैं आपको समझाना चाहूँगा कि जब कोई सर्वनाम हो, सर्वनाम शब्द हो, संज्ञा शब्द से पहले आए, ठीक है, वह विशेषण शब्द की तरह संज्ञा की विशेषता बताए, उसे जो है sarvanamik visheshan कहते हैं। जैसे वह आदमी व्यवहार से कुशल है, कौन छात्र मेरा काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं उपयुक्त वाक्यों में वाक्यों में वह और कौन शब्द जो है sarvanamik visheshan है, ठीक है, क्योंकि जो शब्द हैं सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द से पहले आया है, संज्ञा शब्द से पहले आया, रिप्लेस होता है, जैसे वह हो गया और उन्हें हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हो गया हमारे जो है सर्वनाम हो गए, सारी चीज़ें रिप्लेस हो रहे हैं वर्ड को, है ना। आपको पढ़ाया संज्ञा सर्वनाम क्या हो, जो है विशेषण, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ा ही रहा हूँ कंटिन्यूसली, तो आपको समझ में आ गया होगा कि सर्वनाम शब्द और संज्ञा शब्द ये चीज़ें क्या हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई, ये हमारे जो है जो है sarvanamik visheshan है, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए sarvanamik visheshan भी दो प्रकार के होते हैं। sarvanamik visheshan एक बार नोट कर लीजिएगा, नोट करेंगे तो आपको अच्छा रहेगा, नहीं तो वीडियो आप बार-बार देख सकते हैं, ठीक है। नोट करे रहेंगे मेरे हिसाब से तो आप एक बार देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। <coughs> ये सारी चीज़ें क्या है, जब आप hindi vyakaran पढ़ रहे हैं तो अच्छे से पढ़िए, ये नहीं कि ट्रिकी हर एक चीज़ हर समय ट्रिकी काम नहीं आता है। कभी आप व्याकरण को अच्छे से समझ के देखिए, आप व्याकरण में बहुत अच्छा नंबर ला सकते हैं, ठीक है। कहीं-कहीं अगर फंस जाते हैं तो ट्रिकी काम नहीं आता है, ये आपका पूरा जो है अच्छे से जो पढ़े रहेंगे वही काम आएगा, ठीक है। तो sarvanamik visheshan दो प्रकार के होते हैं, पहला मूल, मूल sarvanamik visheshan और दूसरा हमारा यौगिक sarvanamik visheshan, ठीक है। तो चलिए मूल sarvanamik visheshan देखते हैं कि जो सर्वनाम बिना किसी रूपांतरण के विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो उसे जो है मूल sarvanamik visheshan कहते हैं, ठीक है। दोबारा से रिपीट कराऊंगा मैं क्योंकि रिवीजन आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसी टाइम। जो सर्वनाम है बिना किसी रूपांतरण के विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है उसे जो है मूल sarvanamik visheshan कहते हैं। जैसे वह लड़की विद्यालय जा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो, वह जो है मूल sarvanamik visheshan कहलाएगा। कोई लड़का मेरा काम कर दे, कुछ विद्यार्थी अनुपस्थित हैं। तो ये जो है उपयुक्त वाक्यों में वह, कोई और कुछ, ये चीज़ें जो दिखी, वह, कोई, कुछ, तीनों, ये तीनों, ठीक है, ये तीनों जो है मूल रूप से हमारा sarvanamik visheshan कहलाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा है यौगिक sarvanamik visheshan. तो वह सर्वनाम मूल सर्वनाम में प्रत्यय आदि जुड़ जाने से विशेषण के रूप में प्रयुक्त होती है, उसे जो है यौगिक sarvanamik visheshan कहते हैं। जैसे ऐ-, ऐसा आदमी कहाँ मिलेगा, कितने रुपए तुम्हें चाहिए और मुझसे इतना बोझ उठाया नहीं जाता। तो ऐसा हो गया, कितने हो गए और मुझसे हो गए, ये शब्द हमारे सारे सारे क्या है, यौगिक sarvanamik visheshan कहलाते हैं। तो वही चीज़ बोला है कि सर्वनाम मूल, मूल सर्वनाम से प्रत्यय आदि का प्रत्यय जो आदि जुड़ जाने से जो है ये हमारा क्या है, प्रत्यय है, सारी चीज़ें, ऐसा कितने मुझसे, ठीक है, जुड़ जाने से विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं, उसे क्या है, यौगिक sarvanamik visheshan कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कंप्लीट हो गया टोटल, ठीक है। और ये उम्मीद करता हूँ जो, अ, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जो चीज़ें अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.